अगर आप पढ़ाई करते हैं, अगर आपके पास पैसे नहीं है तो आप अपनी पढ़ाई के लिए आप लोन कैसे ले सकते हैं। जहां साथियों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि ऐसी योजना के बारे में जो केंद्र सरकार की योजना है और इस योजना का नाम है कौशल ऋण योजना। यानी कि इस योजना के अंतर्गत आप पांच हजार रुपए से लेकर एक लाख पचास हजार रुपए तक लोन ले सकते हैं। चाहे आप किसी भी आईटीआई स्कूल महाविद्यालय में अध्ययनरत हो, अगर आपके पास पढ़ाई करने के लिए पैसे नहीं है तो आप इस कौशल ऋण योजना के अंतर्गत फॉर्म भर के ऋण ले सकते हैं। अगर आप कौशल ऋण योजना के बारे में डिटेल से जानना चाहते हैं तो आप हमारे साथ शुरू से अंत तक बने रहिए। तो नमस्कार साथियों, आप सभी देख रहे हैं jobalertguru. आज हम आपको बताने वाले हैं कि कौशल ऋण योजना क्या है और इस योजना के अंतर्गत हम कैसे फॉर्म भर सकते हैं, कौशल ऋण योजना के अंतर्गत ऋण लेने के लिए हमारी क्या पात्रता होनी चाहिए, किस तरह से हम ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं और हमें ये कौशल ऋण योजना के अंतर्गत लोन लेने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट की जरूरत होगी। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं कि ये कौशल ऋण योजना के अंतर्गत ऋण किन को दिया जाता है, यानी कि आप इस ऋण के लिए पात्र हैं या फिर नहीं है, तो इसके लिए पात्रता दी गई है। आप किसी भी औद्योगिक प्रशिक्षण यानी कि आईटीआई कॉलेज में अध्ययन रहता है या फिर आप पढ़ना चाहते हैं, आईटीआई करना चाहते हैं, आपके पास पैसे नहीं है तो आप इस कौशल ऋण योजना के अंतर्गत पांच हजार रुपए से लेकर एक लाख पचास हजार रुपए तक ऋण ले सकते हैं। दो नंबर है पॉलिटेक्निक। आप किसी भी पॉलिटेक्निक कॉलेज में अध्ययन रहता है, एआईसीटी द्वारा मान्यता प्राप्त पॉलिटेक्निक कॉलेज है, उसमें अगर आप अध्ययनरत है तो आप इस कौशल ऋण योजना के लिए पात्र हैं। या फिर आप किसी भी केंद्रीय या फिर राज्य शिक्षा बोर्ड द्वारा मान्यता प्राप्त सरकारी या फिर प्राइवेट स्कूल में अध्ययन रहता है यानी कि पढ़ाई कर रहे हैं तो आप इस कौशल ऋण योजना के अंतर्गत पात्र हैं। या फिर किसी भी आप मान्यता प्राप्त महाविद्यालय में अध्ययन रहता है तो आप इस कौशल ऋण योजना के लिए पात्र हैं और ऑनलाइन फॉर्म भी भर सकते हैं। अब हम आप सभी को बताते हैं कि इस कौशल ऋण योजना में कितना ऋण आपको मिलता है और कितने दिनों में या फिर कितने सालों में आपको वापस जमा करवाना होता है और कितना इस पर ब्याज लिया जाता है। कौशल ऋण योजना के अंतर्गत आपको पांच हजार रुपए से लेकर एक लाख पचास हजार रुपए तक ऋण मिलता है। साथ ही जो भी आप कोर्स कर रहे हैं उसकी न्यूनतम कोई भी अवधि नहीं है, यानी कि एक साल दो साल इस तरह की कोई अवधि नहीं है। हो सकता है कि कोर्स वो चार साल का हो या फिर पांच साल का हो, कोर्स के लिए कोई न्यूनतम अवधि भी निर्धारित नहीं की गई है। कौशल ऋण योजना के अंतर्गत अगर आप ऋण लेना चाहते हैं, लोन लेना चाहते हैं तो आपको 1.5% ब्याज देना होगा। अब सवाल आता है कि ये ऋण हमें कितने दिन में वापस जमा करवाना होता है, तो ये आपके रुपए के अनुसार तीन से सात वर्ष के बीच में आपको वापस जमा करवाना होता है, यानी कि पुनर्भरण है वो तीन से सात साल के बीच में किया जाता है। अगर आप पांच हजार रुपए से लेकर पचास हजार रुपए तक ऋण लेते हैं तो आपको तीन साल में वापस जमा करवाने होते हैं। वहीं अगर कौशल ऋण योजना के अंतर्गत पचास हजार रुपए से लेकर एक लाख रुपए के बीच में ऋण लिया जाता है तो पांच साल से पहले पहले आपको ये ऋण वापस जमा करवाना होता है। एक लाख से लेकर एक लाख पचास हजार रुपए तक अगर आप इस कौशल ऋण योजना के अंतर्गत ऋण लेते हैं तो आपको अधिकतम सात वर्ष के अंदर अंदर इस ऋण को वापस जमा करवाना होता है। तो अगर आप कौशल ऋण योजना के अंतर्गत ऋण लेते हैं तो आपका जो ब्याज रहेगा वो एक पॉइंट परसेंट रहेगा। ये कौशल ऋण योजना के अंतर्गत जो ऋण मिलता है इसे आप तीन साल से लेकर सात साल के बीच में जमा करवा सकते हैं। यानी कि अगर आप पचास हजार रुपए लेते हैं तो आपको तीन साल में जमा करवाने होते हैं। अगर आप पचास हजार रुपए से एक लाख रुपए तक ऋण लेते हैं तो आपको पाँच साल में जमा करवाने होते हैं। अगर आप एक लाख से लेकर एक लाख पचास हजार रुपए तक ऋण लेते हैं तो आपको सात साल में जमा करवाना होता है। अब इस कौशल ऋण योजना से आपको क्या फायदा होगा, तो इसमें आपको ब्याज है वो केवल एक पॉइंट पांच परसेंट देना होता है। साथ ही आपकी कोर्स की अवधि की कोई निर्धारित सीमा नहीं है, यानी कि आप जितना साल तक कोर्स करना चाहें उतने साल तक कर सकते हैं, कोई भी लिमिट नहीं है। आपका जो ब्याज का पुनर्भरण है उसके लिए लिमिट है, उसके लिए पाँच से सात साल के बीच में आपको ये पैसे वापस जमा करवाने होते हैं। इस कौशल ऋण योजना के अंतर्गत आपकी पढ़ाई, साथ ही आपका रहना, खाना, किराया सब कुछ शामिल करके ही आपको ऋण दिया जाता है। यानी कि आपका जो ऋण होता है वो आपके खर्चे, साथ ही आपके पढ़ाई पर जो जितने रुपए लगेंगे वो सब कुछ मिलाकर ही आपको ऋण दिया जाता है। अब इस कौशल ऋण योजना के अंतर्गत आपको ऋण लेने के लिए किन किन दस्तावेजों की जरूरत होगी वो भी जान लीजिए। आपके पास आय प्रमाण पत्र होना चाहिए, यानी कि आपके पूरे परिवार के पूरे परिवार की आय कितनी है। साथ ही आपके पास एक पहचान पत्र से संबंधित जैसे Aadhaar card, PAN card, voter ID, driving licence में से किसी एक पहचान प्रमाण पत्र की जरूरत होगी। साथ ही एक आपका एड्रेस प्रूफ की जरूरत होगी। अगर आप ऑनलाइन फॉर्म भरना चाहते हैं या फिर इस लोन से जुड़ी हुई कोई भी जानकारी चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक टोल फ्री नंबर दिया जाएगा, उस नंबर पर आप फोन करके पता कर सकते हैं। कोई भी रेगुलर पढ़ाई करते हैं, अगर आप ऋण लेना चाहते हैं तो इस कौशल ऋण योजना के अंतर्गत ऋण ले सकते हैं और कौशल ऋण योजना के ऑफिशियल पोर्टल से आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। साथ ही ये जो आपको ऋण दिया जाएगा ये एक कंपनी के थ्रू आपको ऋण दिया जाएगा और इस कंपनी का नाम है राष्ट्रीय क्रेडिट गारंटी ट्रस्ट कंपनी, यानी कि इस कंपनी के थ्रू आपको ऋण दिया जाएगा। ये कंपनी आपकी गारंटी लेगी और इसी कंपनी के थ्रू आपको ऋण दिया जाएगा। तो आप इस कौशल ऋण योजना के बारे में और अधिक जानकारी चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टोल फ्री नंबर मिल जाएंगे, उन नंबरों पर कॉल करके आप इस कौशल ऋण योजना के बारे में और अधिक जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों आज हमने आपको बताया कि कौशल ऋण योजना क्या है और इसमें आपको कितने रुपए ऋण मिलता है, कितने साल में आप ये ऋण वापस जमा करवा सकते हैं, ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए आपको क्या करना होगा, कहां से आप और अधिक जानकारी ले सकते हैं। उम्मीद आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। आप सभी का दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।